हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे अपने चैनल NumanMedicine में और मैं हूं आपका दोस्त डी आर शहाबुद्दीन फार्मासिस्ट और मेडिसिन कंसल्टेंट, और आप देख रहे हैं NumanMedicine. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे kt derma 5 cream के बारे में। इस क्रीम की पूरी जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं, जैसे कि इसके यूजेस की, इसके साइड इफ़ेक्ट की, इसको लगाने का सही तरीका क्या है, इसके अंदर क्या कॉम्पोजिशन होता है, कितने रुपए में ये मिलती है, सब कुछ डिटेल में बात करेंगे। आप वीडियो को आखिर तक देखें। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो kt derma 5 cream जो इसके अंदर कॉम्पोजिशन होता है दोस्तों, ये कई सारे साल्ट से मिलकर बनती है, जिसमें होता है क्लोबेटासोल और नियोमाइसिन, कीटोकोनाजोल और लोडो क्लोर हाइड्रोक्सीक्विनोलिन। ये इसके अंदर कुछ कॉम्पोजिशन होते हैं दोस्तों। अब बात करते हैं इसके प्राइस की, तो ये अस्सी रुपये से लगाकर नब्बे रुपये में आपको मिल जाता है किसी भी मेडिकल स्टोर पर, और ऑनलाइन भी अवेलेबल रहता है। तो आप किसी भी मेडिकल स्टोर से जाकर ख़रीद सकते हैं, ये मिल जाता है बहुत ही आसानी से। अब बात करते हैं इसके मैन्युफैक्चरिंग की, तो इसको जो बनाया है वो बनाया है लेबोरेट फार्मास्यूटिकल कंपनी ने इसको मैन्युफैक्चर किया है। और इसकी पैकिंग जो आती है पंद्रह ग्राम की ये क्रीम आती है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं इस टाइप की ये होती है। अब बात करते हैं इसके यूजेस की, तो इसका जो यूज़ होता है, जैसे कि ये इसके अंदर जो है नियोमाइसिन होता है तो वो एक एंटीबैक्टीरियल होता है, कीटोकोनाजोल जो है वो एंटीफंगल होता है, क्लोबेटासोल जो है वो स्टेरॉइड कैटेगरी का होता है। तो ये क्या करती है, ये जो है आपकी स्किन पर कहीं भी अगर fungal infection होता है या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, या स्वेलिंग आती है, रेडनेस आती है, तो उस कंडीशन में अगर इस क्रीम को अप्लाई किया जाता है तो ये ठीक कर देता है। जिसमें क्या होता है, आपके दाद है स्किन पे, या फिर खुजली होती है, ईचिंग होती है, रेडनेस है और धब्बे से बनते हैं, दाग सा होता है, या फिर आपके दाने से बन रहे हैं, एक्ने पिंपल हो रहे हैं, एक्जिमा है, सोराइसिस है, या फिर कोई और बैक्टीरियल इन्फेक्शन है या फिर fungal infection है, तो उन सभी जगहों पे इस क्रीम को अप्लाई किया जाता है तो ये ठीक कर देती है। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की, तो इसमें कोई ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं देखे गए हैं, लेकिन आप अगर इसको ज़्यादा यूज़ करते हैं या अपने डॉक्टर के कहने पे यूज़ नहीं करते हैं, जितने दिन तक डॉक्टर ने आपको बोला है, जितना लगाने के लिए बोला बोला है, उस तरीके से अगर आप इसको नहीं लगाते हैं तो आपके जो है बर्निंग सेंसेशन होगी स्किन पे, इरिटेशन सी मत होने लगेगी, जलन सी होने लगेगी स्किन पे, रेडनेस आ सकती है, स्वेलिंग आ सकती है, या फिर ईचिंग हो सकती है, और आपकी स्किन जो है थिन हो सकती है, पतली हो सकती है। आप अगर धूप में जाएंगे तो फिर आपकी स्किन जो रेड हो जाती है बहुत। तो ये इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं अगर आप इसको ज़्यादा लगाते हैं या अपने डॉक्टर के कहने पर नहीं लगाते हैं तो। अब बात करते हैं इसके लगाने का सही तरीका क्या है। तो सबसे पहले जो है अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लें या फिर क्लीन कर लें, उसके बाद ड्राई कर लें। ड्राई करने के बाद जो भी आपका अफेक्टेड एरिया है उस पर ये अप्लाई कर लें, और याद रखें कि इसको अप्लाई उसी जगह पर करना है जहाँ पर आपका अफेक्टेड एरिया है, और इसको पूरी स्किन पर रब नहीं करें।
मतलब इसको लेने के बाद पूरी स्किन पर रब नहीं करें, ओनली अफेक्टेड एरिया पे ही इसको अप्लाई करें। तो ये इसको लगाने का सही तरीका, और इसको नाइट में यूज़ करें ताकि अच्छा रिजल्ट मिल सके आपको। तो ये दोस्तों हमने आपको kt derma 5 के बारे में पूरी नॉलेज दी है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं कल फिर एक नई वीडियो एक नई जानकारी के साथ। Thank you so much.